कि नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आप सभी का स्वाधत है आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान सी रेश्पी केले की चिप्स दिन बार्टिक में जैसे मिलते हैं उससे लिए अच्छा देखिए कितनी क्लंची है इस तरह से आप घर पर ही बनाकर खाईए चलिए इसे बनाना सूम पार आप आपतें से इसके लिए हमने ले लिया है दो पार तोंचे देस kau अब मतें इसे चैनल पार गईए इससिए चीरा लगाएगे इस तरह से इसका छिल्का इस तरह से निकाल देगे इस तरह से चीरा लगा करके छिल्का निकालने से आसाने से केले का छिल्का निकल जाता है देखिए कितने आसाने से निकल रहा है छिल्का केले से दूसरा भी हम इसी तरह से देखिए हमने दुनों केलो का चिल्का निकाल दिया है इसे अब हम डाल देते हैं पानी में हमने एक बाउल में पानी लिया है इसमें हम डाल देंगे जिसे केला हमारा काला न पढ़े और एक लेल लेंगे कटा जिसे हम चिप्स काटते हैं हम इसे साधे वाले से काटेंगे एक केला हम काट लेंगे एक खड़ा रखेंगे हम उसे डायरिक्ट ही प्राइद करेंगे कि इस तरह से देखिए हम चाकू की शायता से भी इसे पतला पतला काट सकते हैं इतना पतला सा कटा है लेक इस तरह से हैं चाको काट सकते हैं विएक बात कीाट सकते हैं जिस से आपको आसाने लगए उससे काटती है अचैनल stam 33- ミेख सबर्ण हहे एक केले को इस तरह से लगजिए सला इसमें कटकर लिया है ध्यूदा-ध्य स्था होना चाहिए दरी आप चाकुा से ने चैप्स हुआ है कि काटनेवाली मसेड इसको हम अलग रखते है है हुम लेंगे के टोरी में पानी जो बहुत ज़रूरी है с किप्स को प्रौकब्रा करने केиляं और कलर देने के लिए हम इसमें डाल देंगे पाने में थोड़ा सालजी पाउडर जो मारे चिप्स को कलर देगा इसे मिला देंगे इस तरह से इसमें डाल नमक हमने चोटा चमच लिया है इसलिए हम एक चमच डाल देंगे इसे अच्छी प्रकार से मिला देंगे हमने हल्दी नमक को अच्छी प्रकार से घुला लिया हैं इसको हम प्राइबिए करेंगे चिप्स को उसमें दालेंगे हमने गयास पेड़ाये रख दिया है उसमें तेल डाल दिया है तेल गरं मौश छुका है एब इसमें हम चलिए बनाते चिप्स एक चिप्स कटल ले लेंगे हम और सीधे ही जो हमने केला रखा था सीधे इसको इसमें तस करेंगे इस तरह से लिखे इस तरह से इस तरह से हमने केला को जाल लेंगे जो हमने गूल बनाया रहा था हल्दी और नमक का इसमें डाल लेंगे चमच अच्छा सा कलर आएगा और जो हमने नमक भूला है उससे चिप्स में नमक चला जाएगा तो बार में हमको नमक नहीं डालना पड़ेगा और प्रंशिंग देगा इसके जाइस तक्ले में प्रेडियम कर देंगें और इसे उसे उसे तक करने वी हलका हलका इसकर से चला करके प्रवाह निजाएगा तब हमसिटका निकाल नहीं है बहुत ज़र्दी रिसंगा तो केला पहले काटा हुआ था उसको हमने अच्छे से सुखा लिया है किचन तौलिय से देखी इसको फ्राइ कर सकते हैं अगर इसको डालेते हैं तेल में है अगर आपको डायरेक चिच काटके तलने में दिकत होती हो तो आप इस तरह से भी तल सकती हैं इसमें भी आम डालेते हैं वही गोड लोइ बना कर के तयार किया है लाएसा कहुड़ व्यूजहा है व्यूभ व्यूभ बश्यूबत लाएसा गल्योद्यो þarए व्यूभ दो केले में दोस्तों एक कटोरे भर करके उसे जादे ही चिप्स तयार हुआ है और बहुत पर्फेक्ट बना हुआ है अमारे चिप्स देख़ी किस तरह से क्रिस्पी है आप इसे इस तरह से जरूर बना कर खाईए बहुत ही जी तरीका है मार्केट से आपको लाने की जरूरत दोस्तों और खाने में उतनी ही टेस्टी दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन जरूर दबाईए जिससे हमारा ने नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे हैं दोस्तों मिलते हैं अगली दोस्तों में धन्यवाद